नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में गुड़हल की ब्रांच प्रूनिंग, रूट्स की ट्रिमिंग, रिपोर्टिंग, रूट्स ट्रीटमेंट व फर्टिलाइजेशन प्रोसेस पर बात करेंगे। आज से एक सप्ताह पहले मैंने आपके साथ गुड़हल की रिपोर्टिंग से पहले किए जाने वाले प्रोसेस पर वीडियो शेयर की थी और चूँकि एक सप्ताह कंप्लीट हो चुके हैं इसलिए आज मैं इसकी रिपोर्टिंग करूंगा, जिसमें रिपोर्टिंग के साथ बाकी सभी ज़रूरी काम भी करूंगा जो कि मैंने आपको बताया। एक सप्ताह पहले मैंने इसमें कौन कौन से प्रोसेस किए थे, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पहले आप उस वीडियो को देखिए और तुरंत अपने गुड़हल के पौधे में वो प्रोसेस आप कीजिए। उसके कुछ दिनों के बाद आप गुड़हल की रिपोर्टिंग वगैरह कीजिएगा, जो कि वो सारे प्रोसेस इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। सबसे पहले गुड़हल की हल्की यानी लाइट प्रूनिंग करेंगे, जिसमें ऐसे ब्रांच जो लंबी हाइट तक या इधर उधर साइड में ज़्यादा growth कर रहे हैं उन्हें कट करके गुड़हल को एक प्रॉपर शेप देंगे। मोगरा कनेर की तरह इसकी एकदम से हार्ड प्रूनिंग नहीं करनी है। ब्रांच की प्रूनिंग कर लेने के बाद अगर ज़रूरत पड़ी तो इसकी रूट्स को भी ट्रिम करेंगे। अगर आपने गुड़हल को छोटे Pot में लगा रखा है तो आपको उस Pot से बाहर निकाल कर रूट बाउल की साइड साइड की रूट्स को सिर्फ खोल भर देना है, लूज कर देना है, या हल्की ट्रिम भी आप कर सकते हैं, ज़्यादा ट्रिम आप ना करें। और अगर रूट्स काफ़ी growth कर गई है, आपस में बंध गई है, तो उसकी अच्छे से ट्रिमिंग करनी पड़ेगी। रूट्स बाउंड होने पर रूट्स की ट्रिमिंग इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि गमले में रूट्स की growth के लिए पर्याप्त स्पेस नहीं बचता है और जड़ें सड़ने भी लगती हैं। और अगर नई जड़ें नहीं बनेंगी जिससे पौधे भोजन को ग्रहण करते हैं तो पौधे की growth चौक सी पड़ जाएगी। कोई भी Khad fertilizer डालने पर पौधा रिस्पॉन्स नहीं करेगा, उसे इनटेक नहीं करेगा और वो fertilizer गमला में पड़े पड़े पौधे को और भी ज़्यादा डैमेज करेगा। हम पौधे को जो भी Khad पानी देते हैं उसे अगर पौधा सही से ग्रहण कर रहा है तो उसका असर हमें पौधे में भी देखने को मिलता है। साइड साइड की रूट्स को लूज करने के बाद अब बारी आती है रूट्स को ट्रिम करने की। मैं यहाँ बहुत ज़्यादा ट्रिम नहीं करूँगा क्योंकि मैंने इसे दस इंच के गमले में लगा रखा था और अब इसे मैं बारह इंच के गमले में रिपोर्ट करूँगा। इस वजह से गमले में ऑलरेडी रूट्स की growth के लिए पर्याप्त स्पेस मिल जाएगी। जितनी जल्दी गमला रूट्स से भरेगा उतनी ही जल्दी हमें फ्लावरिंग देखने को मिलेगी। पोटिंग Soil मिक्स में मैंने यहाँ पर लिया है दो हिस्सा सामान्य Mitti जिसका ड्रेनेज ठीक हो। Mitti को हल्की ढेलेदार ही रखें, इससे ड्रेनेज तो ठीक रहेगा ही रहेगा, साथ ही एयर का फ्लो भी इसमें होता रहेगा, इससे रूट्स की growth अच्छी होगी। इसके बाद एक हिस्सा इसमें गोबर की Khad ऐड करेंगे जो अच्छी तरह सड़ी हुई और सूखी हुई है, और एक हिस्सा मैं इसमें कोकोपीट भी ऐड कर रहा हूँ। इससे Mitti में मॉइस्चर होल्ड रहेगा, Mitti जल्दी नहीं सूखेगी। इससे हमें गर्मी के मौसम में ग्रो करने में आसानी होगी।
साथ ही साथ यह Mitti को टफ भी होने नहीं देता है। कोकोपीट ऐड कर देने से Mitti हमेशा पोरस सी बन जाती है और हमेशा बनी रहती है। देखिए, मेरी Mitti पहले से भुरभुरी है, चिकनी टाइप की नहीं है, इसलिए मैंने इसमें रिवर सैंड यानी रेत को ऐड नहीं किया है। अगर आपकी Mitti भुरभुरी नहीं है, चिकनी टाइप की है, तो आप ज़रूरत के हिसाब से रेत उसमें ऐड करके उसे भुरभुरा बना लें। बाकी सभी चीज़ें इसमें सेम रेशियो में ही रहेंगी। और रिपोर्टिंग का काम आप शाम को ही करें, इससे पौधे को रिपोर्टिंग शौक कम से कम लगता है और रात भर में पौधे काफ़ी हद तक नई Mitti में, नए गमले में सेट हो जाते हैं। पौधे को रिपोर्ट कर लेने के बाद अब बारी है रूट्स की ट्रीटमेंट की और fertilizer ऐड करने की। इसके लिए हमें कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, जिसमें पहला है ह्यूमिक एसिड डेढ़ से दो एम एल के लगभग। इसके अलावा हाफ चम्मच फंगिसाइड पाउडर, जिसमें आप साफ, बाविस्टीन, ट्राइकोडर्मा वगैरह ले सकते हैं। कोई सा भी आपके पास फंगिसाइड पाउडर हो इनमें से उनमें से कोई भी एक आप ले सकते हैं। इसके बाद दो ग्राम के लगभग मैग्नीशियम सल्फेट और इतना ही Npk तेरह जीरो पैंतालीस या जीरो जीरो पचास इसमें ऐड करेंगे। दोस्तों, ह्यूमिक एसिड पौधे को स्ट्रेस से बचाता है और नए रूट्स बनाने में, मल्टीप्लाई करने में व न्यूट्रिशंस को ज़्यादा से ज़्यादा इंटेक करने में मेन रोल निभाता है। जाहिर है नए फीडर रूट्स ज़्यादा बनेंगे तो पौधा न्यूट्रिशन भी ज़्यादा इंटेक करेगा। फंगिसाइड ऐड करने से Mitti में, जड़ों में जो भी फंगस, बैक्टीरिया वगैरह होंगे वो सारे किल हो जाएंगे। मैग्नीशियम सल्फेट भोजन बनाने की प्रक्रिया को तेज करेगा, क्लोरोफिल की मात्रा को बढ़ाएगा, जिससे पत्तियों में अगर पीलापन है, पत्ते ड्रॉप हो रहे हैं तो वो सारे ठीक हो जाएंगे। अगर आपके पौधे में बिल्कुल भी फोलिएज नहीं है तो आप मैग्नीशियम सल्फेट को स्किप कर दीजिए, क्योंकि इसका वर्क पत्तियों के रहने से ही है। इसके अलावा Npk तेरह जीरो पैंतालीस या Npk जीरो जीरो पचास ऐड करने से, चूँकि इनमें पोटेशियम होता है और पोटेशियम संख्या बढ़ाने में हेल्प करता है, चाहे वो कलियां हों या नए नए शूट्स हों, इन्हें ऐड करने से जो नए नए शूट्स निकल कर आते हैं उनकी संख्या ज़्यादा होगी। नए नए शूट्स आने के बाद पोटेशियम रिच fertilizer को बंद करके इसकी जगह रूट्स की growth और लीफी growth पर ज़्यादा फोकस करेंगे। रिपोर्टिंग के बाद पोटेशियम का प्रयोग सिर्फ एक बार ही करना है और अभी रिपोर्टिंग के बाद इसमें अगले बीस से बाईस दिनों तक कोई भी Khad ऐड नहीं करना है। अभी जो भी हमने इसमें दिया है वही तब तक के लिए पर्याप्त रहेगा। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.